ओके, आज हम अपना नेक्स्ट टॉपिक करेंगे Nick name, nick name in the world. अब निक नेम क्या है कि इसमें कुछ एक सिटीज़ हैं, वो कुछ एक जगह है, उनका एक स्पेसिफिक निक नेम होता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत अधिक एग्जाम्स में आते हैं। ओके, और इससे भी एक दो क्वेश्चन ही आते हैं एग्जाम में। हर एक जितने भी हम टॉपिक करते हैं ना, एक उसमें से क्वेश्चन पक्का होता है और ये बहुत फेमस क्वेश्चंस हैं, ठीक है। कुछ एक ऐसे होंगे जो आपको नहीं समझ आएंगे, लेकिन कुछ एक बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, वो मैं बता दूंगा। जैसे ईस्ट ऑफ ब्रिटेन, जापान। अब क्यों ऐसा बोलते हैं, जैसे जापान एक इम्पीरियल पावर था यूरोप में, तो ऐसे ही जो एशिया में इम्पीरियल पावर वो जापान था। Okay, next battlefield of Europe, Belgium, ये भी इम्पोर्टेंट है। काफ़ी सारी बैटल्स हैं जो बेल्जियम में लड़ी गई थी यूरोप की। City of cycles, Beijing, China. Okay, city of dreaming spires, Oxford. City of eternal spring, Quito, Ecuador. Okay, ये इंपॉर्टेंट है। City of skyscraper, New York को बोलते हैं। City of magnificent distance, Washington DC, USA. City of golden gate, San Francisco, USA. City of seven hills, ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, रोम को बोलते हैं। फॉरबिडन सिटी, ये काफ़ी फेमस है, लासा तिब्बत, ठीक है। ये तिब्बत पहले तिब्बत गवर्नमेंट के पास होती थी, दलाई लामा के पास थी, बाद में यहाँ पे चाइना ने अटैक करके इसको अपने कंट्रोल में कर लिया है, तो उसकी वजह से यहाँ पे अब कोई जा आ नहीं सकता है। जो वहाँ के रहने वाले लोग हैं वो भी बहुत कम बाहर आ पाते हैं, और कई तो उस टाइम से ही बाहर इंडिया में रह रहे हैं, ठीक है। Gateway of tears, Strait of Bab el Mandeb, gateway of tears, ठीक है, स्ट्रेट ऑफ बाब अल मंडब, ये यहाँ पे है जिबूती के पास, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे बहुत सारी वॉर्स भी हुई हैं। Okay, next George Cross Island, Malta, Mediterranean Sea. Granite City, Aberdeen, Scotland. Next heritage pond, Atlantic Ocean. Next Holy Land, Palestine. Okay, जैसे होली सिटी है तो वो अलग होगी, होली लैंड पैलेस्टाइन को बोलते हैं, वो जेरूसलम होगा अगर होली सिटी आएगा ना। जैसे अमृतसर है वो भी होली सिटी है इंडिया में, अगर पूरे वर्ल्ड में होली सिटी होगा तो वो जेरूसलम होगा, ठीक है। Next आइलैंड ऑफ क्लोब, ठीक है, मेडागास्कर इंडियन ओशन में है, ठीक है। Land of eagles Armenia, Eastern Europe, ठीक है। Land of golden fleece Australia, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में काफ़ी बार आया है। लैंड ऑफ लिलीज कनाडा, बड़ा ही फेमस है, नॉर्थ अमेरिका में एक कंट्री, और यहाँ पे लिलीज इस टाइप का फ्लावर होता है। सबसे अधिक इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है इस पेज का, land of golden pagoda Myanmar, okay, Asia में इस टाइप का है लैंड ऑफ गोल्डन पगोड़ा। ऐसे ही एक वाइट पगोड़ा भी होता है, ब्लैक पगोड़ा भी होता है, okay. Land of maple leaf, ये एक ट्री होता है उस कनाडा, कनाडा को बोला जाता है land of maple leaf, land of maple भी बोलते हैं। Next, land of thousand lake Finland, ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, okay. Land of morning calm Korea, East Asia. Land of rising sun Japan, okay, east में ये जो जापान पड़ता है वहाँ पे सबसे पहले सूरज निकलता है। Land of setting sun UK. Land of midnight sun Norway, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे next, hmm land of white elephant Thailand. अब थाईलैंड देखो क्या है, वहाँ पे वाइट एलिफेंट इस टाइप के होते हैं, ये काफ़ी फेमस हैं, ओके। लैंड ऑफ थंडरबोल्ट, ठीक है, भूटान, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Land of thousand elephant Laos, Cambodia, okay, Asia में ही पड़ता है ये लाओस कंट्री, और ये लैंड लॉक्ड कंट्री है, इसके आसपास कोई भी कंट्री समुद्र के साथ ये बॉर्डर शेयर नहीं करता ये वाला country. Next, land of thunder dragon China, तुम्हें पता है ये ड्रैगन चाइना से रिलेटेड है। थाउजेंड हिल रवांडा, अफ्रीका में है, okay. Next, pearl of Arabia Bahrain, okay. Next, roof of the world Pamir, ये भी बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है, roof of the world Pamir. Sorrow of China Huang Ho river, अब क्यों इसको बोलते हैं सॉरो ऑफ चाइना? बिकॉज जो ये रिवर है, सॉरो का मतलब होता है दुख, ठीक है। आ, हर साल चाइना में फ्लड लेके आती है, बाढ़ लेके आती है, उसकी वजह से बहुत सारे लोग मर जाते हैं, बहुत सारे लोग प्रॉपर्टी नुकसान हो जाता है। और ऐसा इंडिया में भी होता है, जैसे एक सॉरो ऑफ बंगाल, ठीक है, एक सॉरो ऑफ बिहार है, उसका नाम है Kosi river, okay, sorrow of Bihar, वो भी सेम काम करती है जैसे ये चाइना में हवांगो रिवर, क्योंकि जब रिवर्स आती है तो अपने साथ बहुत सारी मिट्टी विट्टी लेके आती है और हर साल की ऐसी रिवर होती है जो हर साल फ्लड करती हैं। वैसे उसमें रिवर की कोई गलती नहीं है, उसमें इंसानों की गलती है, क्योंकि इंसान लोग इंक्रोचमेंट करते हैं। जहाँ पे रिवर का फ्लो होता है, जब पानी नहीं होता तो वहाँ पे अपना घर बना लेते हैं, फिर जब बाढ़ आती है तो उनका घर फिर डूब जाता है। तो उनको खुद भी सोचना चाहिए कि जो रिवर है उसके आसपास घर ना बनाएं। ओके, अब हाँ, लेकिन हर साल तो बाढ़ आती नहीं है, तो उन्हें लगता है तीन चार साल से यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ तो चलो अब बना ही लेते हैं। और ऊपर से वहाँ गवर्नमेंट ने रोड वोड भी बनाई होती है, तो वो लोगों को कन्वीनियंट लगता है। ओके, कई रिवर्स होती हैं जिनका कोर्स बहुत बड़ा होता है, तो उतने बड़े एरिया को कभी खाली नहीं कर सकते हम, तो फिर बाद जब फ्लड आता है तो प्रॉब्लम होती है। Sick man of Europe, sick का मतलब होता है बीमार। ओके, टर्की, <clears throat> ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, sugar wall of world, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी भी चीनी आती है वो क्यूबा से ही आती है, ठीक है। वाइट सिटी बेलग्रेड, ठीक है। Windy city Chicago. World's bread basket, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। World's bread basket, world's food basket भी इसको बोलते हैं, और जिसका नाम है पेरारिस। पेरारिस कहाँ पे? नॉर्थ ऑफ अमेरिका में। यहाँ पे बहुत सारा वीट होता है, गेहूँ होता है। Okay, island of fire Iceland, okay, west Europe. Land of wind mills Holland, okay, वहाँ पे इस टाइप की विंड मिल्स काफ़ी बनी है। वर्ल्ड्स लोनलीएस्ट आइसलैंड, यहाँ पे कोई भी नहीं रहता इसके आसपास भी। वर्कशॉप ऑफ यूरोप बेल्जियम, ये भी इंपॉर्टेंट है। White man's grave Guinea coast West Africa, ठीक है। अफ्रीका को क्या बोलते हैं? डार्क कॉन्टिनेंट भी बोलते हैं, अभी आएगा नीचे। Stone house of the world Mexico. Modern Babylon UK. City of mountains, okay, British Columbia. Saw mills of Europe Sweden. The eye of Greece Athens. Rich port, rich coast Costa Rica. Playground of Europe Switzerland, okay, ये बहुत अधिक फेमस है, यहाँ पे लोग जाते हैं छुट्टियाँ वगैरह मनाने। Okay, next, mother in law of Europe Denmark. Land of humming bird Trinidad, Caribbean Sea. Land of flying fish Barbados, okay, Caribbean Sea में है। नेक्स्ट, लैंड ऑफ कंगारूज, ये तो पता होना चाहिए, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया में सबसे अधिक कंगारू वहीं पे सिर्फ पाए जाते हैं। Okay, gift of Nile Egypt.
डार्क कॉन्टिनेंट अफ्रीका। अब इसको डार्क कॉन्टिनेंट क्यों बोलते हैं? क्योंकि वहाँ पे बहुत सालों तक हमें पता ही नहीं लगा कि यहाँ पे रहता कौन है। ओके, एंशियंट टाइम पे हमें पता था एक यूरोप है, एक एशिया है, बस इतना ही पता था। अब यूएसए का भी नहीं पता था और अफ्रीका का भी नहीं। अफ्रीका के बारे में बहुत कम पता था लोगों के बारे में। Cockpit of Europe, Belgium. City of popes, ये देखो रोमन पॉप्स होते हैं, ये रिलीजियस लीडर होते हैं। ओके, ये वहाँ के जैसे अपने आप पंडित नहीं होते हैं, इसी तरह से पॉप्स होते हैं। और ये एक जो इनका वो चर्च होती है ना, उसके ऑनर भी होते हैं और उसी का मतलब सारा कुछ ये करते हैं। काफ़ी स्ट्रॉन्ग पर्सनैलिटी, काफ़ी फेमस, काफ़ी इन्फ्लुएंसर होते हैं, लोग इनकी बात मानते हैं। City of Arabian Nights, Baghdad, ठीक है, इराक। बस इतना ही था इसमें, ख़त्म। Thank you so much. इसके बाद हम अभी नेक्स्ट चैप्टर करेंगे।